सुप्रभात बच्चों, आज हम आपकी पाठ्य पुस्तक हिंदी के पाठ तेईस का अध्ययन करेंगे, जिसका शीर्षक है अपठित गद्यांश। तो चलिए पाठ को शुरू करते हैं और जान लेते हैं कि अपठित गद्यांश क्या होते हैं। पाठ तेईस, अपठित गद्यांश। गद्यांश का वह भाग जिसे पाठ्य पुस्तक में न पढ़ा गया हो, अपठित गद्यांश कहलाता है। तो ऐसा भाग, गद्यांश का ऐसा भाग, जब भी हम पाठ्य पुस्तक पढ़ते हैं तो हमें बहुत सारे, हमें क्या दिखाई देते हैं? पैराग्राफ दिखाई देते हैं, गद्यांश दिखाई देते हैं। तो गद्यांश का ऐसा भाग जिसको हमने पहले कभी नहीं पढ़ा है, जो पाठ्य पुस्तक हम पढ़ रहे हैं उसमें हमने नहीं पढ़ा है, वो कहलाता है अपठित गद्यांश। अपठित यानी कि बिना पढ़ा गया। ठीक है, अपठित अनुच्छेदों के प्रति विचलित नहीं होना चाहिए, अपितु अनुच्छेद के भाव और प्रमुख विचारों को समझ ली, लिया जाना चाहिए। इसके अतिरिक्त अपठित रचना का उत्तर लिखने से पूर्व निम्न बिंदुओं का अवश्य पालन करना चाहिए। तो इसमें जो हमारा पैराग्राफ दिया होता है या हम कह सकते हैं अनुच्छेद जो दिए होते हैं, ऐसे अनुच्छेद जो हमने कभी पहले नहीं पढ़े हैं, अगर हम उनको पढ़ते हैं तो हमें उनसे कभी भी घबराना नहीं चाहिए। अगर हमारे सामने एक ऐसा प्रश्न आता है कि हमें एक अनुच्छेद दिया गया है, एक पैराग्राफ दिया गया है और वो हमने कभी पहले पढ़ा नहीं है और उसमें से हमसे प्रश्नों को पूछा है, तो उसको देखकर हमें कभी भी घबराना नहीं चाहिए। और हमें क्या करना चाहिए, हमें उस अनुच्छेद को पहले एक या दो बार पढ़ लेना चाहिए। अच्छे से पढ़कर हमें उसके अंदर आए हुए प्रमुख विचार और जो लेखक है वो क्या कहना चाह रहा है, इस भाव को पहले समझ लेना चाहिए अच्छे से। इसके बाद जो नीचे अतिरिक्त अपठित रचना का उत्तर लिखने से पूर्व निम्न बिंदुओं का अवश्य पालन करना चाहिए। फिर उसके बाद जो प्रश्न दिए गए उनके उत्तर देने चाहिए। तो यहाँ पर कुछ बिंदु बताए गए हैं जो कि अगर हम उन बिंदुओं का पालन करते हैं तो हम अपठित गद्यांश के प्रश्नों का अच्छी प्रकार से उत्तर दे पाएँगे। हमें इन बिंदुओं का पालन करना चाहिए। तो चलिए पढ़ते हैं इन बिंदुओं को। सबसे पहला है, दिए गए अनुच्छेद को दो तीन बार भली प्रकार पढ़ लेना चाहिए। तो ये मैंने अभी आपको बताया कि जो भी अनुच्छेद दिया गया हो, पहले हमें सबसे पहला हमारा काम क्या होता है, अगर हम अपठित गद्यांश के उत्तर लिख रहे हैं तो सबसे पहले जो भी अनुच्छेद है, जो भी गद्यांश दिया गया है, उसको हमें दो तीन बार पढ़ लेना चाहिए। अनुच्छेद के महत्वपूर्ण अंशों को रेखांकित कर लेना चाहिए और जो भी आपको लगे कि इस अनुच्छेद में महत्वपूर्ण बातें हैं उनको हम क्या कर लेते हैं, रेखांकित कर लें पहले।
ठीक है? सार लेखन, सरल, सुबोध तथा अपने शब्दों में लिखना चाहिए। इसमें उदाहरणों तथा दृष्टांतों को छोड़ देना चाहिए। और क्या करना चाहिए? हम जब भी प्रश्नों के उत्तर दें तो हमें केवल क्या करना है? सरल भाषा का प्रयोग करना है, सुबोध ऐसी भाषा जो कि दूसरों को भी समझ में आए। हमें ज़्यादा विस्तार से लिखने की ज़रूरत नहीं है, हमें केवल ऐसी भाषा लिखनी है जो समझ में आने योग्य और एकदम सरल हो। और साथ ही साथ हमें इन उत्तरों को लिखते समय दृष्टांतों का, उदाहरणों का बिल्कुल प्रयोग नहीं करना चाहिए। जो बात पैराग्राफ में दी गई है, अनुच्छेद में दी गई है, केवल हमें उसी बात का उत्तर देना चाहिए। अपनी तरफ़ से कुछ भी ऐड नहीं करना चाहिए। गद्यांश के आधार पर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर गद्यांश के आधार पर ही दिए जाने चाहिए। वे संक्षिप्त तथा उनकी भाषा सरल एवं सुबोध हो। वही बता रहे हैं इस वाले में भी कि हमें कुछ भी एक्स्ट्रा अतिरिक्त उत्तर नहीं देना है। केवल जो पैराग्राफ में दिया गया, जो अनुच्छेद में दिया गया, केवल उसी के हिसाब से सरल भाषा में उत्तर दे देना चाहिए। नेक्स्ट है, सार एक तिहाई शब्दों से अधिक नहीं होना चाहिए तथा इनमें अलंकार, मुहावरों आदि को भी स्थान नहीं दिया जाना चाहिए। कि हम प्रश्न का जो भी उत्तर लिखे वो एक तिहाई से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। साथ ही साथ हम इन उत्तरों में ना मुहावरों का प्रयोग करें, ना ही किसी अलंकार का प्रयोग करें। शीर्षक का चुनाव केंद्रीय भाव के आधार पर हो, शीर्षक उचित तथा छोटा होना चाहिए। जो भी हम अनुच्छेद को नाम दें, जो भी हम गद्यांश का एक नाम लिखें, एक शीर्षक दें, वो भी हमें पूरे जो अनुच्छेद है उसका पहले हमें भाव अच्छे से समझ लेना चाहिए और उसी के हिसाब से एक छोटा सा शीर्षक दे देना चाहिए, एक छोटा सा नाम उसको दे देना चाहिए। तो चलिए अब हम यहाँ पर नीचे एक अनुच्छेद दिया गया है, उदाहरण के रूप में एक अनुच्छेद दिया गया है, उस अनुच्छेद को हम पढ़ लेते हैं और नीचे उसके कुछ प्रश्न दिए गए हैं, उनको भी हम ध्यानपूर्वक पढ़ लेते हैं, जिससे क्या होगा, हम सीख जाएँगे कि हमें अपठित गद्यांश के किस प्रकार से उत्तर लिखने होते हैं। निम्नलिखित अनुच्छेद को उदाहरण स्वरूप दिया गया है, इसे पढ़िए और समझिए। तो चलिए पढ़ लेते हैं और समझ लेते हैं। मनुष्य को जो जीवन मिला है उसमें निरंतर कर्म करते रहना चाहिए। समय चूक जाने पर बने बनाए कार्य बिगड़ जाते हैं और जीवन भर पछताना पड़ता है। समय का सदुपयोग करने से साधारण व्यक्ति भी महान बन जाते हैं। मनुष्य को चाहिए कि वह आलस्य का त्याग करे, समय के मूल्य को पहचाने और उसका सदुपयोग करे। जरा सी देर करने पर गाड़ी छूट सकती है, परीक्षा भवन में देर हो सकती है, युद्ध में हार हो सकती है।
विज्ञान का प्रयोग निष्फल हो सकता है, शत्रुओं द्वारा विनाश लीला की जा सकती है। अतः आलस्य छोड़कर समय के महत्व को पहचानना चाहिए। तो हमने अनुच्छेद पढ़ लिया है और अब उपर्युक्त गद्यांश को पढ़कर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। हमने गद्यांश को तो पढ़ लिया है, प्रश्न है कि हमें ऊपर वाले गद्यांश को पढ़ना है और नीचे जो प्रश्न दिए गए हैं उनके उत्तर देने हैं। तो पहला प्रश्न पढ़ते हैं, समय चूक जाने पर क्या हानि उठानी पड़ पड़ती है? अगर हम समय से चूक जाते हैं, समय का हम ध्यान नहीं देते, तो हमें क्या हानि उठानी पड़ सकती है, क्या नुकसान उठाना पड़ सकता है? तो हमने इसमें अभी पढ़ा था, अगर हम समय का ध्यान नहीं देते हैं तो क्या हो जाता है, समय चूक जाने पर बने बनाए कार्य बिगड़ जाते हैं। कि अगर तो इन्होंने दे रखा था ऊपर कि अगर हम समय से चूक जाते हैं, पहली वाली लाइन में ही दे रखा है, पहली वाली पंक्ति में समय चूक जाने पर बनी बनाई कार्य बिगड़ जाते हैं। तो ये हमारा हो गया इस प्रश्न का उत्तर। समय के विषय में मनुष्य का दृष्टिकोण कैसा होना चाहिए? कि अगर हम समय के बारे में विचार करें तो हम मनुष्य को कैसा दृष्टिकोण रखना चाहिए, कैसे उसके विचार होने चाहिए? तो इसमें मनुष्य को चाहिए कि वह आलस्य का त्याग करे, समय के मूल्य को पहचाने और उसका सदुपयोग करे। तो यहाँ पर दे रखा था अगली वाली लाइन में, मनुष्य को चाहिए कि वह आलस्य को त्याग करे और समय के मूल्य को पहचाने और उसका सदुपयोग करे। तो हमें कुछ भी इसमें उत्तर अपने पास से नहीं लिखना होता, जो पैराग्राफ में दिया होता है वही लिखना होता है। नेक्स्ट है, आलस्य देरी का कारण माना जाता है। प्रश्न तीन है ये, आलस्य देरी का कारण माना जाता है, कार्य पर इसका क्या प्रभाव पड़ सकता है? तो हमने पढ़ा था कि अगर हम किसी भी कार्य को करने में आलस्य करते हैं तो क्या होता है, जरा सी देर करने पर गाड़ी छूट सकती है, परीक्षा भवन में देर हो सकती है, युद्ध में हार हो सकती है, विज्ञान का प्रयोग निष्फल हो सकता है और शत्रुओं द्वारा विनाश लीला की जा सकती है। अतः आलस्य छोड़कर समय के महत्व को पहचानना चाहिए। तो इसको हम चाहे तो ऐसा का ऐसा भी लिख सकते हैं और अगर हम चाहें तो इसको थोड़ा सा छोटा करके भी लिख सकते हैं। तो जैसे यहाँ पर देरी होने पर परीक्षा भवन में देर, युद्ध में हार, विज्ञान का प्रयोग निष्फल तथा शत्रुओं द्वारा विनाश लीला जैसी दुर्घटनाएँ जन्म ले सकती हैं। इस अनुच्छेद का नंबर चार प्रश्न है, इस अनुच्छेद का उपयुक्त शीर्षक दीजिए। तो हमें इस अनुच्छेद को एक नाम देना है, उसका एक शीर्षक बताना है। तो इस अनुच्छेद का शीर्षक समय का महत्व हो सकता है। तो हमने क्योंकि पढ़ा इस अनुच्छेद में केवल इसमें समय के बारे में ही बात की गई है, समय का सदुपयोग करना बताया गया कि अगर हम समय पर कार्य नहीं करते तो क्या-क्या हो सकता है। इसलिए हम इसका जो शीर्षक दे रहे हैं वो क्या दे रहे हैं, समय का महत्व। इसके अलावा हम और भी दे सकते हैं इसके शीर्षक, जैसे समय का सदुपयोग, ठीक है, समय की उपयोगिता आदि। तो ठीक है, जो भी बात ज़्यादा की जाती है उस पैराग्राफ में, जिसका जो कि केंद्रीय भाव होता है कि किस पर बेस्ड है आपका वो पैराग्राफ, उसी के हिसाब से हमें उसका शीर्षक बनाना होता है। तो अब हमने जान लिया कि किस प्रकार से हम अपठित गद्यांश में उत्तर लिखते हैं। तो अगला है जो आपका अभ्यास कार्य, अब बताइए, उसमें एक अनुच्छेद दिया गया है और नीचे उसके कुछ प्रश्न दिए गए हैं, आपको उसके अनुसार ही उनके उत्तर देने हैं। तो चलिए एक करके देख लेते हैं। पहले पहले पढ़ते हैं प्रश्न को। नीचे दिए गए गद्यांशों को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो चलिए पहले हम इस गद्यांश को अच्छे से पढ़ लेते हैं। जीवन में श्रम का बड़ा महत्व है, सफलता प्राप्त करने का यह प्रमुख साधन है। अपने कार्यों में पूरी सफलता तभी मिलती है जब हम उस कर्म को पूरी निष्ठा व श्रम पूर्वक करते हैं। प्रत्येक व्यक्ति के जीवन में रुकावटें आती हैं, कठिनाइयां परेशानी पैदा करती हैं और समस्याएं मन को व्यथित करती हैं। इन स्थितियों में घबराना नहीं चाहिए, साहस से इनका सामना करना चाहिए। उन उनके निराकरण के लिए किया गया श्रम अंत में सफल होता ही है और सब कुछ सामान्य हो जाता है। परिश्रमी व्यक्ति निर्भीक होता है, वह अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए संघर्ष करता है। उसका श्रम उसे विजयी बनाता है। श्रम के बल पर वह अपना लक्ष्य प्राप्त कर लेता है। ऐसा व्यक्ति ही कर्मवीर कहलाता है। तो बच्चों, हमने इस अनुच्छेद को अच्छे से पढ़ लिया है। अब चलिए देखते हैं कि प्रश्न, जीवन में श्रम का क्या महत्व है। तो पहला प्रश्न पूछ रहे हैं, जीवन में श्रम का क्या महत्व है। तो हमने इसमें पढ़ा है, अभी पैराग्राफ में पढ़ा कि जीवन में श्रम का महत्व है कि ये सफलता प्राप्त करने का प्रमुख साधन है। पहली पंक्ति में दे रखा है, सफलता प्राप्त करने का प्रमुख साधन है, ठीक है, ये महत्व है। तो हम इसको ऐसे लिखेंगे, जीवन में श्रम सफलता प्राप्त करने का प्रमुख साधन है। फिर ने अर्थ लिखिए, निष्ठा, व्यथित, लक्ष्य, निराकरण। तो यहाँ पर आ, क्या करना है, यहाँ पर कुछ शब्द दिए गए हैं जिनके आपको अर्थ बताने हैं। फिर उसके बाद अगला जो प्रश्न है, विलोम शब्द लिखिए। तो यहाँ पर समस्या, परिश्रमी, सामान्य, सफलता, ये चार शब्द दिए गए जिनके आपको विलोम शब्द यानी कि उल्टे अर्थ बताने हैं। फिर है कठिनाइयां आने पर हमें क्या करना चाहिए, कि अगर हमारे जीवन में कुछ परेशानियां आए, कुछ कठिनाइयां आए तो हमें क्या करना चाहिए। तो इसका उत्तर भी आपको अनुच्छेद में मिल जाएगा। नेक्स्ट, कर्मवीर व्यक्ति की क्या पहचान होती है। तो कर्मवीर व्यक्ति की आपको पहचान बतानी है। उसके लिए आप पैराग्राफ को तो जरूर, अनुच्छेद को जरूर दो तीन बार पढ़ लेंगे और गद्यांश का उपयुक्त शीर्षक आपको बताना है। तो वो कुछ भी हो सकता है, जैसे जीवन में श्रम का महत्व।
ठीक है, श्रम की उपयोगिता आदि। तो इसको आप करेंगे, स्वयं करने की कोशिश करेंगे और अपनी अभ्यास पुस्तिका पर इसको बिल्कुल अच्छे से लिख लेंगे। ऐसे ही अगला वाला पैराग्राफ दिया हुआ है, यह दुनिया, चलिए हम इसको भी पढ़ लेते हैं एक बार। यह दुनिया बहुत बड़ी है, इसमें तरह तरह के लोग रहते हैं, सभी व्यक्ति अपने स्वभाव के अनुसार कार्य व्यवहार करते हैं। जो व्यक्ति शक्तिशाली, धनवान और समर्थ है, वह कुछ भी करे, लोग उसे कुछ नहीं कहते और न दोष लगाते हैं। दोष तो केवल उस पर लगता है जो कमजोर, धनहीन और असहाय होता है। दुर्बल व्यक्ति यदि कोई छोटा सा भी अपराध कर दे तो राई का पहाड़ बन जाता है, जब जबकि बड़े से बड़े अपराध करने पर भी समर्थ व्यक्ति को कोई कुछ नहीं कहता। उसके दुष्कर्मों और बुराइयों पर पर्दा डालने का प्रयास किया जाता है। यह सब उस बड़े व्यक्ति की पहुंच, शक्ति, सामर्थ्य के लोप में किया जाता है। वास्तव में यह स्वार्थ ही है जिसके कारण बड़े छोटे का भेद किया जाता है। तो ये पैराग्राफ हमने पढ़ लिया, अनुच्छेद को हमने अच्छे से पढ़ लिया। अब इसके प्रश्न देख लेते हैं एक बार। कैसे व्यक्ति दोषी होने पर भी दोषी नहीं कहे जाते? तो कैसे व्यक्ति जो क्या होते हैं, जो शक्तिशाली होते हैं, धनवान होते हैं और सामर्थ्य से भरे होते हैं, समर्थ होते हैं। तो हमें दिख रहा है कि ये सेकंड वाली लाइन में, सेकंड वाली जो पंक्ति दी हुई है उसमें इसका उत्तर है। ऐसे ही आपको ढूंढने हैं अनुच्छेद में से इन प्रश्नों के उत्तर। दुनिया के ढंग कैसे हैं? अगला प्रश्न है, किस व्यक्ति को दोषी ठहराया जाता है जो कि कमजोर होता है, ऐसे व्यक्ति को? तो ये भी बिल्कुल दे रखा है, आप ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको उत्तर मिल जाएगा। बड़े व्यक्ति के अपराधों के प्रति क्या व्यवहार किया जाता है, कि अगर बड़े व्यक्ति कुछ गलत कार्य करते हैं तो लोगों का व्यवहार उसके प्रति कैसा रहता है। निम्नलिखित के विलोम लिखिए, तो विलोम शब्द बताने यानी कि उल्टे अर्थ बताने हैं, शक्तिशाली, धनवान, समर्थ और स्वार्थ। फिर है प्रस्तुत गद्यांश का शीर्षक दीजिए। जो गद्यांश है जो कि हमने अभी पढ़ा अनुच्छेद, उसका हमें एक अच्छा सा शीर्षक बताना है कि भाव के अनुसार इसका शीर्षक क्या होगा। सभी बच्चे इस अपठित गद्यांश के भी उत्तर अपनी अभ्यास पुस्तिका पर लिख लेंगे। ये कार्य आपको स्वयं करना है। फिर इसके बाद एक और एक और पैराग्राफ दिया हुआ है, एक और अनुच्छेद दिया गया है अपठित गद्यांश का, इसको भी आपको अच्छे से पढ़ना है और करना है। चलिए एक बार पढ़कर बता देती हूँ मैं आपको। आदि मानव का जीवन संघर्षपूर्ण था, वह जंगलों में पशुओं की भांति रहता था। आदि मानव जंगली जानवरों से बहुत डरता था, इसीलिए वह रात को पेड़ पर या गुफाओं में विश्राम करता था। वह अपना शरीर पत्तों, पशुओं की खाल या पेड़ों की छाल से ढकता था। उसे खेती का कोई ज्ञान नहीं था। उसे अपने आसपास जो भी मिल जाता था उसी को खाकर अपनी भूख मिटाता था। वह पशुओं का शिकार भी करता था।
और उनका कच्चा मांस खाता था। उसके पास अत्याधुनिक हथियार भी नहीं थे। वे पत्थरों के हथियार बनाता था। काफ़ी समय के संघर्ष के बाद आदि मानव ने अग्नि की खोज कर ली। इसके बाद कृषि की खोज की। आवश्यकताएँ बढ़ने पर उसने एक पहिए का आविष्कार किया। पहिया तथा इन खोजों ने आदि मानव के जीवन को बदल कर रख दिया। तो पूरा जो गद्यांश है, वो आदि मानव के विषय में है। किस प्रकार से उसका जीवन था? तो प्रश्न पढ़ लेते हैं, आदि मानव का जीवन कैसा था? तो आपको पहली पंक्ति में इसका आंसर दिखाई दे रहा है, उत्तर दिखाई दे रहा है, आदि मानव का जीवन संघर्षपूर्ण था। आदि मानव कहाँ और कैसे रहता था? अगला, आदि मानव का भोजन क्या था? आदि मानव अपना शरीर कैसे ढकता था? आदि मानव ने सबसे पहले किसकी खोज की? आदि मानव के जीवन को किसने बदल दिया? ठीक है, नेक्स्ट है प्रस्तुत गद्यांश का उचित शीर्षक दीजिए। तो यहाँ पर जितने भी प्रश्न हैं, अगर आप पैराग्राफ को गद्यांश को दो तीन बार पढ़ेंगे तो आपको आसानी से उसके उत्तर मिल जाएँगे। और लास्ट वाला जो प्रश्न है उसमें आपको शीर्षक बताना है, जो कि आपको भाव के अनुसार आप जब अनुच्छेद पढ़ें तो आपको जो सबसे ज़्यादा उपयुक्त लगे वो शीर्षक आपको लिखना है। तो इन प्रश्नों के उत्तर, इस अपठित गद्यांश के उत्तर आप अपनी अभ्यास पुस्तिका में स्वयं कर लेंगे। और आप शीर्षक ये भी दे सकते हैं आदि मानव या कुछ और भी जो भी आपको समझ में आए। आशा करती हूँ आपको अच्छे से अपठित गद्यांश समझ में आ गए होंगे। तो बच्चों, आज हमने जाना आपके पाठ्य पुस्तक से अपठित गद्यांश के विषय में कि अगर अपठित गद्यांश से संबंधित कोई भी प्रश्न आता है तो आप उसको किस प्रकार से हल करेंगे, किस प्रकार से आप अपठित गद्यांश से संबंधित प्रश्नों के उत्तर देंगे। तो आशा करती हूँ आपको ये अच्छे से समझ आ गया होगा। आप जो भी आपको कार्य दिया गया है अभ्यास में से उसको आप पूर्ण कर लेंगे, अपनी अभ्यास पुस्तिका पर लिख लेंगे। मिलते हैं अगली कक्षा में नए पाठ के साथ, तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, प्रसन्न रहिए, धन्यवाद।